नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, हर प्रत्येक महीनों का राशिफल हम आपको देते आ रहे हैं। अब साल नया लग गया, लगने वाला है, तो जनवरी आपके लिए कैसी रहने वाली है, और वो भी विशेष करके singh rashi वालों की। तो singh rashi वालों के अगर स्वास्थ्य की बात करें तो singh rashi का स्वामी पंचम स्थान के अंदर गया है। पंचम स्थान बहुत बढ़िया है, लेकिन ये ध्यान रखें सोलह, सोलह जनवरी, चौदह जनवरी, चौदह जनवरी से कुछ दिक्कतें आपको आ सकती हैं। किसी के साथ कोई शत्रुता हो सकती है, तो उसका आपको जो है ख्याल रखना होगा। बाकी धन कुटुंब की बात करें तो धन कुटुंब का मालिक भी जो है आपका पंचम स्थान के अंदर बैठा हुआ है, जो अच्छा परिणाम दे रहा है। और अगर बात करें अपने मित्र वर्ग की या भाइयों की या अपने पराक्रम की, तो वहाँ का मालिक शुक्र है, जो शनि के साथ बैठा हुआ अच्छा तालमेल, अच्छा राजयोग जो है बना रहा है। अगर हम बात करते हैं प्रॉपर्टी या माता की या वाहन की, तो वहाँ का मालिक बारहवें स्थान के अंदर है। प्रॉपर्टी में खर्च हो सकता है, प्रॉपर्टी में कहीं धोखा भी हो सकता है, तो इस बात का जो है आपको ख्याल रखना चाहिए। माँ का स्वास्थ्य भी जो है वो गिर सकता है। पढ़ाई वालों की बात करें, इंटरव्यू देने वालों की बात करें, या कहीं पर जो है आपका साक्षात्कार है, तो उसके लिए आ, समय बढ़िया है, सुखद है, वृद्धि को देने वाला है, उन्नति को देने वाला है, कार्य को सफल करने वाला है। अगर हम शत्रुओं की बात करें तो शत्रु पक्ष का मालिक जो है वो अपने घर में है, तो शत्रुओं के साथ में आपका अच्छा तालमेल बन जाएगा। दैनिक व्यापार की अगर हम बात करें या फिर पत्नी की बात करें तो बहुत ही सुंदर और सुखद ये महीना आपका गुजरेगा। व्यापार बढ़ेगा, पत्नी के साथ तालमेल बढ़िया होंगे। और आयु और स्वास्थ्य की बात करें तो अष्टम स्थान के अंदर आपके जो है राहु विद्यमान हैं, और ये राहु कहीं भी आकस्मिक दुर्घटना दे सकते हैं, तो उससे आपको बचना चाहिए। राहु की शांति करनी चाहिए, राहु के मंत्र का जाप करना चाहिए, और कुत्तों को शनिवार के दिन दूध और रोटी शाम के समय पर आपको देनी चाहिए। अगर हम बात करते हैं भाग्य की, तो भाग्य का मालिक वो जो है आपके मंगल है, और वो मंगल बारहवें स्थान के अंदर है। बहुत मेहनत करने के बाद में कहीं कोई थोड़ा बहुत परिणाम हमारे हाथ में आने वाला है। अगर हम बात करते हैं बड़े व्यापार की या नौकरी की, तो वहाँ की स्थिति आपकी बढ़िया रहेगी और आय की स्थिति आपकी बढ़िया रहेगी। खर्चों के अंदर बिना काम के खर्चे, चाहे वो दवाई के ऊपर है, चाहे वो कोर्ट केस में है, चाहे अन्यथा खर्चे जो हैं इस महीने में आपके होंगे, उसके ऊपर कंट्रोल करना ये आपका काम है। ये जानकारी मैंने आपको जो है यहाँ पर दी। अब इसके अंदर अब हम दैनिक राशिफल आपको देने का प्रयास कर रहे हैं। तो एक और दो तारीख ये आपके लिए कहीं भी शत्रुता दे सकती है, उससे आपको बचना होगा। तीन चार पाँच तारीख ये जो है आपका व्यापारिक वृद्धि के लिए है, पति पत्नी के बीच में अच्छा तालमेल जो है ये बनाए रखेगा। लेकिन छः सात तारीख स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह तारीख ये छः दिन जो है आपके बहुत महत्वपूर्ण होंगे। इस एक अवसर इस समय पर आपको प्राप्त होगा, उस अवसर को हाथों से ना जाने दें। जो भी कार्य हैं उनको तुरंत यहाँ पर निपटाने का प्रयास करें। और अब जो है चौदह पंद्रह तारीख ये आपके लिए कोई खर्चों में विशेष करके कहीं इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या कहीं देन लेन कर रहे हो तो आपको बचना चाहिए। यहाँ पर जो है नुकसान का कारक ये हो सकता है। और अब जो है सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस ये आठ दिन ये आपके लिए बहुत ही सुंदर और सुखद है। अच्छा परिणाम इसके अंदर आपको प्राप्त होगा। कोई भी रुके हुए कार्य हैं वो आकर के संपन्न होंगे। किसी की विशेष कृपा के कारण से आपका बहुत बड़ा कार्य संपन्न होने वाला है, सफल होने वाला है। घर में धन, कुटुंब, परिवार सब जगह पर जो है हंसी खुशी का माहौल यहाँ पर जो है आपका रहेगा। तो ये आपके लिए जो है ये बताया गया। अब आगे इसके आगे चलते गए तो जो आपका चौबीस पच्चीस तारीख है, इसमें आपको थोड़ी सी चिंताएं होंगी, तो भगवान शिव का ध्यान कीजिएगा। और यहाँ पर छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस तारीख इंटरव्यू वालों के लिए, पढ़ाई वालों के लिए, परीक्षा देने वालों के लिए बहुत ही अच्छा परिणाम देने वाला होगा। और उनतीस तीस तारीख में आपके जो है ये पढ़ाई वालों के लिए भी बहुत बढ़िया रहेगा, अच्छा परिणाम ही ये देने वाला होगा। लेकिन अब यहाँ पर जो इकतीस तारीख है, हाँ ये उनतीस और तीस तारीख ये यहाँ पर किसी के साथ विवाद उत्पन्न कर सकते हैं, उसमें सावधानी रखनी होगी। लेकिन इकतीस तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया जाएगी। ये महीने का परिणाम हमने आपको दिया। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं हैं वो अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो जान करके और आप जो है लाभ उठाइएगा। नमस्कार।